सांस के साथ सांस की नली ट्रेकिया में चलें तो बहुत जाएंगे फेपड़ों के अंदर दोनों लंग्ज में कोई 30-30 हजार बाल जितने महीन ब्रॉंकियोल्स हर ब्रॉंकियोल के सिरे पर अंगूर के गुच्छों जैसी हवा की फैलिया अल्वियोलाए यही अल्वियोलाए हमारे फेपड़े की सतह को बहुत बड़ा बना देते हैं सतह पर फैली कैपिलरीज इतनी महीन कि वो एक बार में सिर्फ एक ब्लड सेल को ही जाने देती हैं और यहीं होती है ओक्सिजन और काबन डायोकसाइड की अदला बदली यह क्रम हमारी जिन्दगी भर चलता रहता है हमारे फेपड़ों में मासपेशी नहीं सांस खीचने और छोड़ने का काम है डायफ्राम का एक महनती मासपेशी जो रबशीत की तरह छाती को पेट से अलग रखती है डायफ्राम सिकोडता है नीचे खिचता है तो लंग में जगा बनती है वो फैलते हैं और सांस अंदर आती है इनहेलेशन डायफ्राम रिलाक्स होता है शितिल तो फेपड़े सिकोडते हैं और अंदर भरी हवा को बाहर धकेल देते हैं इसे एक मज़ेदार मॉडल बना कर समझा जा सकता है यहां इस बिना पेंदी की बोतल में नीचे लगा बड़ा गुबबारा है डायफ्राम बोतल हमारी चाती और अंदर लगे दो गुबबारे हमारे फेपड़े इसे प्रफ़ेदार में क्या लाइब वाव केटू यह हमारे अल्वियूलाइ है ना अल्वियूलाइ जिनकी पतली दिवारों से काबन डायोकसाइड और ऑक्सिजिन इधर से उदर जाते हैं वैसे केटू एक बात बताईए यूमन लांग्स के बारे में तो हम सब समझ गए लेकिन यह जो चुछ